ग्वालियर अंचल में एटीएम कटिंग की फिराक में आए मेवाती गैंग का देर रात पुलिस से सामना हो गया, जिसके बाद पुलिस ने गैंग के तीन सदस्यों को देर रात एक मुठभेड़ से गिरफ्तार किया है। पुलिस ने ग्वालियर और मुरैना के बीच हाईवे के पास एक ढाबे के करीब पुलिस ने गैंग के तीन सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस को गैंग के पास से एक क्रेटा वाहन व हथियार बरामद हुए हैं। ग्वालियर एसपी द्वारा इस गैंग को पकड़ने वाले पुलिस कर्मियों को दस हजार रुपए का कैश अवार्ड देने की घोषणा की गई है। पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली कि हाईवे पर मुरैना की तरफ छुन्नू ढाबे पर एटीएम काटने वाली मेवाती गैंग के लोग मौजूद हैं, जिसके बाद ग्वालियर टीम मौके पर पहुँची। मौके पर पुलिस ने आरोपियों को घेरने का प्रयास किया, लेकिन आरोपी मौके से भागने लगे और पुलिस पर फायरिंग करने लगे, जिसके बाद पुलिस ने घेराबंदी कर तीन आरोपियों को दबोच लिया। दबोचे गए आरोपी एटीएम काटने वाली मेवाती गैंग के सदस्य थे। पकड़े गए आरोपियों में हरियाणा के शिकारपुर गाँव के मुनफेद खान, साजिद खान, फजल खान हैं।
ये थाना महाराजपुरा क्षेत्र अंतर्गत कल एक एटीएम कटिंग गैंग को पकड़ा गया है और ये तीन व्यक्ति गिरफ्तार हुए हैं जो कि हरियाणा के शिकारपुर जिला नूंह मेवात एरिया के रहने वाले हैं। ये क्रेटा गाड़ी में ट्रैवल कर रहे थे और इनसे पूछताछ पे पता चला है कि ये छत्तीसगढ़ की तरफ जा रहे थे, परंतु ये भी संभावना है कि ये ग्वालियर या किसी मध्य प्रदेश के अन्य शहर में या छत्तीसगढ़ जाके एटीएम की कटिंग करते। इनमें से जो एक आरोपी है ये देवास में एटीएम कटिंग में लगभग सात आठ माह जेल में रह चुका है एक, और जो एक अन्य आरोपी है उसका भी हरियाणा में क्रिमिनल रिकॉर्ड है। इनको आज रिमांड में लेके हम इनसे अभी पूछताछ करेंगे कि ये कितनी वारदातों में शामिल रहे हैं और साथ ही इसकी सूचना हम अन्य ज़िलों को भी दे रहे हैं जिससे कि वहाँ एटीएम कटिंग की यदि कोई घटनाएँ लंबित हों तो वे इससे पूछताछ कर सकें। कुल मिला के ये बड़ी एक अच्छी कार्रवाई हुई है। मुखबिर की सूचना पे additional SP central CSP Maharajpura और टीआई महाराजपुरा की टीम ने किसी वारदात को करने से पहले इनको पकड़ लिया है। इनके पास से एक पिस्टल भी बरामद हुई है और जब इनको पकड़ने के लिए हमारी टीम पहुँची थी तो इसमें से ये दो व्यक्ति उतर के खेतों में भाग गए थे और इन्होंने फायर भी किया था, इसलिए इसमें धारा 307 भी हमने लगाई है और कुल मिलाकर एक बड़ी वारदात होने के पहले ये जो हरियाणा की गैंग है इसको पकड़ा है और इसमें जो भी पुलिसकर्मी शामिल थे उन सभी को मेरे द्वारा दस हज़ार रुपये का कैश रिवॉर्ड दिया जाए।
सर इसमें कोई पुराने अपराध हैं इन लोगों के ऊपर?
हाँ, ये जैसा मैंने बताया कि एटीएम कटिंग में इसमें से एक आरोपी देवास में लंबे समय तक जेल में रहा है।